नमस्कार दोस्तों, आज की pashu paricharak bharti 2023 की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं जितने भी पशु हैं उनके वैज्ञानिक नाम क्या होते हैं। यहाँ से एक या दो सवाल डेफिनेटली आपकी एग्जाम में दोस्तों पूछा जाएगा। तो आपके जो एनिमल हस्बेंड्री वाला जो पूरा सेक्शन है, बी सेक्शन, जिसमें आपके 45 क्वेश्चन आने वाले हैं 45 नंबर के, उसमें मैंने कल जो टॉपिक पढ़ाया था अनुसंधान वाला कि यहाँ पर पशुओं के महत्वपूर्ण अनुसंधान कहाँ कहाँ पर है वो जरूर देखें। और आज का वीडियो भी महत्वपूर्ण है, अच्छे तरीके से हम याद करेंगे कि कौन कौन से पशु का वैज्ञानिक नाम क्या होने वाला है, क्योंकि यहाँ से भी एक या दो सवाल डेफिनेटली पूछे जाएंगे। चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं दोस्तों, देसी गाय की बात करें, किसकी बात करें? देसी गाय। देसी गाय का जो वैज्ञानिक नाम होता है वो होता है दोस्तों बॉस इंडिकस। देसी गाय मतलब जो भारत के अंदर जिन गायों की नस्लें पाई जाती हैं उनको देसी गाय कहते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर देसी गाय की नस्लों की बात करें, देसी गाय की अगर हम नस्लों की बात करें दोस्तों, नस्लें की बात करें तो कौन कौन सी नस्लें जो हैं देसी गाय की हैं आपके, तो यहाँ पर दोस्तों आपके गिर गाय हो गई, गिर हो गई, ठीक है ना। गिर के अलावा दोस्तों आपके यहाँ पर थार पारकर हो गई, थार पारकर हो गई। इसके अलावा दोस्तों आपके यहाँ पर गिर है, थार पारकर है। आपके दोस्तों यहाँ पर जो है कांकरेज गाय हो गई, कांकरेज, ठीक है, कांकरेज हो गई, कांकरेज गाय या हम कह सकते हैं कांकरेज, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कांकरेज, कांकरेज आपके गाय है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर राठी जो गाय है आपके, तो ये गाय की देसी नस्लें हैं, गिर है, थार पारकर है, कांकरेज है, राठी है, ये गाय की आपके देसी नस्लें। तो ऐसी नस्ल, गाय की ऐसी नस्ल जो भारतीय हैं उनको हम देसी गाय कहते हैं। और इनका जो वैज्ञानिक नाम है वो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर बॉस इंडिकस। क्या हो जाएगा? Bos indicus. आप इस गाय की फोटो को देखिए एक बार दोस्तों, लग रही है ना ये कि बॉस है भाई, सबकी बॉस है, क्योंकि क्या लग रही है दोस्तों ये, ये सबकी बॉस आपको लग रही है, इसीलिए इसका नाम है बॉस इंडिकस। क्या नाम है इसका? Bos indicus. सब पशुओं की बॉस है, सब में बॉस है, इसीलिए कहते हैं इसको बॉस इंडिकस। तो यहाँ पर देसी गाय का वैज्ञानिक नाम है दोस्तों, साइंटिफिक नेम है बॉस इंडिकस। याद रखना, देसी गाय का साइंटिफिक नेम बॉस इंडिकस। और इसकी नस्लें हैं दोस्तों गिर, थार पारकर, कांकरेज, राठी, और भी बहुत सारी नस्लें होती हैं। हरियाणवी आप लिख सकते हैं, हरियाणवी भी जो है एक प्रकार की आपके जो है गाय की नस्लों में आ जाएगी दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों विदेशी गाय। अब ये आप जो फोटो देख रहे हैं, ये जो बॉस है ये दोस्तों विदेशी बॉस है। वो देसी बॉस था बॉस इंडिकस, ये दोस्तों बॉस टोरस है, बॉस टोरस, हाँ जॉश टेलर नहीं है, बॉस टोरस। तो भैया बॉस टोरस जो है ये विदेशी गाय है। कौन सी गाय है? विदेशी। तो विदेशी गाय का जो यहाँ पर वैज्ञानिक नाम होता है वो होता है बॉस टोरस। और इसकी नस्लें, विदेशी गाय की जो नस्लें हैं दोस्तों, विदेशी गाय की जो नस्लें हैं वो कौन सी हैं? एक तो जर्सी गाय, ये विदेशी गाय है। एक ब्राउन स्विस, ये भी आपके विदेशी गाय है। तो नस्लें भी मैं आपको साथ के साथ बता रहा हूं जिससे कि आपको याद हो जाए कि विदेशी गाय की, जैसे जर्सी विदेशी गाय है, आपके यहाँ पर ब्राउन स्विस विदेशी गाय है, ये आप देख सकते हैं। यह है दोस्तों आपके यहाँ पर बॉस टोरस। क्या है दोस्तों? बॉस टोरस जो है दोस्तों बॉस टोरस गाय की विदेशी यहाँ पर नस्ल है और इसका वैज्ञानिक नाम है। तो एक तो बॉस इंडिकस गाय का देसी, देसी गाय के नस्ल या देसी गाय को हम बोलते हैं वैज्ञानिक भाषा में बॉस आपके यहाँ पर इंडिकस, और बॉस टोरस विदेशी गाय है। ये दोस्तों आपके है भैंस, बफेलो, ठीक है ना दोस्तों। भैंस की बात करते हैं तो भैंस का जो वैज्ञानिक नाम है वो है दोस्तों बफेलो, बफेलो, बफेलो से बुबालस, बुबालस, बफेलो, बुबालस। तो एक तो होता है बुबालस, बुबालिस, एक बार लस और एक बार लिस, बफेलो, बफेलो, बुबालिस, बुबालिस, बुबालस, बुबालिस, ऐसा याद हो जाएगा। तो भैंस का जो वैज्ञानिक नाम है दोस्तों वो है आपका यहाँ पर बुबालस। एक बार लिख दो बुबालस, एक बार लिख दो दोस्तों बुबालिस, बुबालिस। तो ये तो बड़ा आसान है, पूछा जाएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। भैंस का और गाय में से वैज्ञानिक नाम पूछा जाएगा, ध्यान रखना। तो भैंस का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा यहाँ पर बुबालस और बुबालिस। तो भैंस, भैंस को कहते हैं यहाँ पर बफेलो। अब भैंस की जो नस्लें हैं दोस्तों ये भी आपको पता होना चाहिए। तो भैंस की नस्लें कौन कौन सी होती है? हरियाणा की नस्ल है मुर्रा, मुर्रा नस्ल बहुत इंपॉर्टेंट है, मुर्रा दोस्तों। यहाँ पर जाफराबादी, मुर्रा, जाफराबादी, है ना। इसके अलावा दोस्तों मेहसाना, आपके दोस्तों कौन सी मेहसाना, साथ के साथ में आपकी नस्लें भी रिपीट हो रही हैं। तो मुर्रा, जाफराबादी, मेहसाना आपके दोस्तों भदावरी, है ना दोस्तों, भदावरी, ठीक है ना। सूरती दोस्तों, सूरती, सूरती, ये आपके भैंस की नस्लें हैं दोस्तों। किसकी नस्ल है? भैंस की, ठीक है ना। मुर्रा ने कहा, मुर्रा ने कहा मैं ना जरा खूबसूरत हूँ। ट्रिक पता है आपको गाय भैंस की? मुर्रा ने कहा मैं ना जरा खूबसूरत हूँ, मेरे भूरे पाड़े से शादी करवा दो। ट्रिक देखना आप जाके। तो याद रखना, भैंस की बात करें तो भैंस बुबालस, बुबालिस इसका वैज्ञानिक नाम है। नस्लें कौन कौन सी है? मुर्रा, जाफराबादी, मेहसाना, भदावरी और सूरती। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब आता है दोस्तों आपके बकरी। बकरी को जो है गरीबों की गाय कहते हैं। ये दोस्तों आपको दिखाई दे रही है, ये है बकरी, इन्हीं को कहते हैं दोस्तों गरीबों की गाय। क्या कहते हैं? गरीबों की दोस्तों गाय कहते हैं। इन्हीं का, इनका जो दूध होता है दोस्तों क्या होता है? ठंडा होता है। इनका दूध ठंडा होता है, इसीलिए इनको क्या कहते हैं? चलती फिरती दोस्तों, चलती फिरती क्या कहते हैं? चलती फिरती फ्रीज कहते हैं। याद रखना, चलती फिरती जो फ्रीज है दोस्तों वो किसे कहते हैं? तो चलती फिरती फ्रीज कहते हैं यहाँ पर बकरी को, क्योंकि बकरी का दूध बड़ा ठंडा दोस्तों होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो गरीबों की गाय बोलेंगे, चलता फिरता फ्रीज, क्योंकि भाई इसका बकरी का दूध ठंडा होता है। दोस्तों साथ में याद रखना, बकरी का जो दूध है डेंगू जिसको होता है ना उसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो बकरी का वैज्ञानिक नाम है दोस्तों आपके क्रेप्टा, क्रेप्टा दोस्तों, क्रेप्टा हिटमस। क्या नाम है दोस्तों? क्रेप्टा, क्रेप्टा हिटमस, याद रखना, क्रेप्टा, क्रेप्टा दोस्तों हिटमस है, याद रखना दोस्तों। बकरी का वैज्ञानिक नाम है क्रेप्टा हिटमस, लिखो क्रेप्टा हिटमस, क्रेप्टा हिटमस दोस्तों बकरी है, हिटमस है बकरी। क्या है दोस्तों? हिटमस है, है ना, क्रेप्टा हिटमस है बकरी। और बकरी जो है दोस्तों इसको गरीबों की गाय कहते हैं। क्या कहते हैं? गरीबों की गाय कहते हैं, याद रखना। अब बकरी की जो नस्लें हैं दोस्तों, कौन कौन सी नस्लें हैं बकरी की, कौन कौन सी नस्लें हैं? तो बकरी जो दोस्तों आपके यहाँ पर जो है, एक तो देखो बकरी जो है परबतसरी बकरी होती है, परबतसरी, परबतसरी दोस्तों बकरी है आपके, है ना। इसके अलावा दोस्तों आपके दोस्तों यहाँ पर जखराना, जखराना भी आपके दोस्तों बकरी है, जखराना, है ना, परबतसरी, जखराना आपके। इसके अलावा दोस्तों जखराने के अलावा यहाँ पर दोस्तों बारबरी, बारबरी दोस्तों आपके यहाँ पर बकरी है। इसके अलावा दोस्तों सिरोही, सिरोही भी आपके क्या होती है, बकरी की नस्ल होती है। तो सिरोही, बारबरी, जखराना, है ना, ये परबतसरी, नागौरी, ये सब दोस्तों क्या है, बकरी है। तो बकरी यानी क्रेप्टा हिटमस, क्रेप्टा हिटमस इसका वैज्ञानिक नाम है। दोस्तों अगला यहाँ पर पशु है आपका भेड़। क्या है दोस्तों, भेड़। और हाँ, बकरी में एक बात याद रखना, 2019 जो आपके राजस्थान की नवीनतम पशु गणना है, इसके अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक पशुधन, राजस्थान में सर्वाधिक है, सर्वाधिक जो आपके पशुधन है दोस्तों, ये राजस्थान में कौन सा है दोस्तों, बकरी है, ध्यान रखना। राजस्थान में सर्वाधिक पशुधन आपका बकरी है, ध्यान रखना। तो बकरी का वैज्ञानिक नाम क्रेप्टा हिटमस है, इसको ध्यान रखना। अब बात करते हैं भेड़ की। दोस्तों भेड़ की अगर हम बात करें, ये दिख रही है बिल्कुल झुंडों में, बिल्कुल झुंड में आपको दिख रही है, ये है भेड़। ये ऊन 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 दिख रही है, ऊन के लिए भैया भेड़ का प्रजनन किया जाता है। तो ये ऊन आपको भेड़ बढ़िया तरीके से एक, एक साथ झुंड में चलती हैं, तो बढ़िया भेड़ आपको दिख रही है। तो ओविस, ओविस एराइस इसका वैज्ञानिक नाम होता है भेड़ का। भेड़ का वैज्ञानिक नाम होता है दोस्तों आपके क्या नाम होता है, ओविस, ओविस, ओविस दोस्तों, ओविस अराइस, बोलो मेरे साथ, ओविस अराइज, ओविस अराइस, ठीक है ना। तो ये भेड़ का जो वैज्ञानिक नाम है, आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में कि भेड़ का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा ओविस अराइस। क्या हो जाएगा दोस्तों, ओविस अराइस, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भेड़ का वैज्ञानिक नाम है दोस्तों ओविस अराइस, ओविस अराइस। नेक्स्ट, एक कुबड़ वाला ऊंट और दो कुबड़ वाले ऊंट, ऊंट भी दो है, एक कुबड़ वाला, दो कुबड़ वाला। दोस्तों राजस्थान राज्य का पशुधन, राज्य पशुधन 2014 के बाद में ऊंट है दोस्तों, कैमल है दोस्तों, रेगिस्तान का जहाज कहते हैं दोस्तों, ठीक है ना। एक कुबड़ वाला ऊंट जिसको हम कहते हैं कैमेलस आपके डमीडेरियस। देखो कैमल को कैमल तो बोलेंगे, ऊंट को कैमल बोलेंगे इंग्लिश में, तो कैमल से कैमेलस याद रख लेना, कैमल से कैमेलस याद रख लेना। इस चित्र को देखते ही आपको कैमेलस याद आएगा, इस चित्र को देखते ही दोस्तों आपको क्या याद आएगा, कैमेलस याद आएगा। तो कैमेलस तो आप याद कर ही लेंगे क्योंकि चित्र को देख के बढ़िया सुंदर सुंदर ऊंट नजर आ रहा है। तो कैमेलस और कैमेलस के साथ याद रखना आपके डमीडेरियस, डमीडेरियस। तो एक कुबड़ वाला, इसके सिर्फ एक ही कुबड़ है, तो एक कुबड़ वाला जो ऊंट है इसको बोलेंगे कैमेलस, कैमेलस डमीडेरियस। लिखो कैमेलस डमीडेरियस। एक कुबड़ वाले ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा, कैमेलस डमीडेरियस, कैमेलस डमीडेरियस। नाचना ऊंट की नस्ल होती है, नाचना ऊंट। दो कुबड़ वाला, देखो दो कुबड़ है, एक कुबड़ येरी, एक कुबड़ येरी, दो कुबड़ है इसमें। ये मैंने मतलब कि जो आपके बीकानेर की जो साइट है ना वहां से उठाया ये वेबसाइट से। तो ये देखो ये ऊंट बहुत जोरदार ऊंट है भाई, नकेल वाला ऊंट है और इसमें दो कुबड़ है। तो दो कुबड़ वाला जो ऊंट है इसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा कैमेलस बैक्टीरियस।
कैमेलस डेमेडेरियस, कैमेलस डेमेडेरियस एक कुबड़ वाला ऊंट। दो कुबड़ हो गई, मान लीजिए बैक्टीरिया लग गया तो बैक्टीरियस, बैक्टीरिया की वजह से दो कुबड़ हो गई, ऐसे याद रख लेना। तो एक कुबड़ वाला ऊंट का वैज्ञानिक नाम है कैमेलस डर्मेडेरियस। दो कुबड़ वाले ऊंट का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा आपका कैमेलस, कैमेलस दोस्तों बैक्टीरियस, याद रखना, ठीक है। यहां पर नोट करके कुछ जानकारी लिखना ऊंट के बारे में। एक कुबड़ वाले ऊंट को अरबियन कैमल कहते हैं, अरबियन कैमल। अरब कंट्री दोस्तों, वहां तो रेगिस्तान ही है, सहारा वगैरह, तो वहां पर अरेबियन इसको कैमल कहेंगे, या इसको डर्मो डर्मो डर्मोन्ड्री कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डर्मोन्ड्री कहा जाता है दोस्तों। दो कुबड़ वाले ऊंट को हम बैक्ट्रियन कहते हैं, ठीक है ना। और भारत में दो कुबड़ वाले ऊंट लद्दाख में पाए जाते हैं। आपसे पूछा जाएगा कि भारत में दो कुबड़ वाले ऊंट कहां पर पाए जाते हैं? लद्दाख में। वेरी वेरी मोस्ट फैक्ट याद रखना, एक नंबर पक्का करा देगा ये, एक क्वेश्चन एक नंबर पक्का करा देगा कि भारत में दो कुबड़ वाले ऊंट पाए जाते हैं दोस्तों लद्दाख क्षेत्र में, लेह लद्दाख, जम्मू कश्मीर लद्दाख क्षेत्र में दोस्तों पाए जाते हैं। तो एक कुबड़ वाले ऊंट को अरेबियन कैमल या आपके डर्मोडेरिया कहते हैं, डर्मोडेरियस कहते हैं। दो कुबड़ वाले को बैक्टीरियस कहते हैं, और सबसे ज़्यादा दो कुबड़ वाले ऊंट आपके लद्दाख में मिलेंगे। दोस्तों घोड़ा, ये दोस्तों आपका चित्र है, ये हो आप, आप घोड़े जैसे तेज हो भाई साहब, घोड़े जैसे फुर्ती, हॉर्स घोड़ा। दोस्तों घोड़े की बात करें तो हॉर्स, हॉर्स से इक्वस, इक्वस जाति का होता है। घोड़ा की जाति होती है इक्वस, कौन सी जाति होती है इसकी? इक्वस जाति होती है। तो इक्वस, इक्वस दोस्तों कैबेलस, इक्वस, इक्वस कैबेलस याद रखना, इक्वस कैबेलस दोस्तों, इक्वस याद रखना, Equus, Equus caballus, Equus caballus, Equus caballus, Equus caballus याद हो जाएगा। तो ये भैया घोड़ा, इसका वैज्ञानिक नाम हो जाएगा इक्वस कैबेलस। नेक्स्ट दोस्तों गधा, हाँ ये आप नहीं हो, है ना, <laughs> ये आप नहीं हो, इक्वस एसिनस, इक्वस एसिनस इसका वैज्ञानिक नाम है, ठीक है ना। वापस से देख लो, अगर आपसे पूछे घोड़े का तो घोड़े का तो है इक्वस, इक्वस कैबेलस, और अगर आपसे पूछे गधे का तो इक्वस एसिनस। गधे का मेला लगता है जयपुर में, याद रखना, ठीक है। याक, याक यानी जो पहाड़ी बैल है दोस्तों, ये होता है बॉस ग्रेनियस। क्या होता है? बॉस ग्रेनियस, ठीक है ना, वैज्ञानिक नाम है। मिथुन या गयाल जो आपके नागालैंड में पाए जाते हैं, मिथुन या गयाल, इसका वैज्ञानिक नाम होता है बॉस फ्रॉन्टिलस, बॉस फ्रॉन्टेलिस, ठीक है ना। डॉग, डॉग का होता है दोस्तों कैनिस फैमिलियर्स, डॉग जो होता है कुत्ता, कुत्ते के जो केनाइन दांत होते हैं वो बाहर निकले हुए रहते हैं, तो इसका वैज्ञानिक नाम ऐसे याद रख लेना कि डॉग का वैज्ञानिक नाम है यहाँ पर Canis familiaris, Canis familiaris, Canis familiaris. हाँ, बड़ा फैम, फैमिलियर रहता है भाई, इसका तो बड़ा आसानी से आप नाम याद रख सकते हो ट्रिक बना के कि भाई कुत्ता जो है, जो डॉग होता है उसके कैनाइन दांत बाहर निकले हुए रहते हैं, दो लंबे लंबे दांत कैनाइंस, और फैमिली के साथ बड़ा फैमिलियर रहता है, है ना, डॉग लवर को पता ही है, तो कैनिस फैमिलियर्स। बिल्ली का वैज्ञानिक नाम होता है दोस्तों फेलिस डोमेस्टिका, घरेलू बिल्ली है ना, तो फेमिस, बड़ा फेमिस है बिल्ली, तो भाई बिल्ली तो बिल्ली है भाई, है ना, बिल्ली तो Felis, Felis डोमेस डोमेस्टिका, फेलिस डोमेस्टिका। देखो वापस से याक जो पहाड़ी बैल है इसका वैज्ञानिक नाम है आपका बॉस ग्रेनुनिस, मिथुन गयाल का बॉस आपके फ्रंटेलिस, ठीक है, नागालैंड में पाया जाता है। डॉग का हो जाएगा कैनिस, कैनिस फैमिलियर्स, और आपका बिल्ली का हो जाएगा फेलिस डोमेस्टिका। दोस्तों बचे दो, सुअर का होता है यहाँ पर सस डोमेस्टिकस, एक मुर्गी का होता है दोस्तों आपके गैलस डोमेस्टिकस, ठीक है ना। सुअर का वैज्ञानिक नाम क्या होता है दोस्तों? सस, सस डोमेस्टिकस, है ना। और मुर्गी का होता है Gallus, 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 Gallus domestics, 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 है ना, गैलस डोमेस्टिक्स आपका मुर्गी का होता है। तो मुर्गी का वैज्ञानिक नाम पूछे तो गैलस डोमेस्टिक्स, सुअर का पूछे आपका दोस्तों सस डोमेस्टिक्स, ठीक है ना। बिल्ली का पूछे आपका फेलिस डोमेस्टिका, कैनिस फैमिलियर्स आपका डॉग का होता है, बॉस फ्रंटेलिस आपके मिथुन गयाल का होता है, और ग्रेनुलियस जो होता है आपका याक का होता है। इक्वस एनी एसी एसिनस, इक्वस एसिनस गधा का होता है दोस्तों आपका, इक्वस केबेलस आपका घोड़े का होता है, याद रखना। और दोस्तों एक कुबड़ वाला जो ऊंट होता है उसको बोलते हैं, एक कुबड़ वाले ऊंट को बोलते हैं कैमेलस डर्मिडेरियस, दो कुबड़ वालों को बोलेंगे कैमेलस बैक्टीरियस, ठीक है ना। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर भेड़ का होता है ओवीज अराइज, ओवीज अराइज। बकरी का होता है दोस्तों आपके कैप्टा हिटमस, कैप्टा हिटमस आपके बकरी का होता है। भेड़ का होता है ओवीज अराइज, ओवीज अराइज, ठीक है ना, ये आपको बता दिया। भैंस का बुबालस बुबालिस होता है दोस्तों। विदेशी गाय आपके बॉस टोरस और देसी गाय दोस्तों आपका बॉस इंडिकस। तो ये तेरह चौदह पशुओं के महत्वपूर्ण मैंने आपको क्या बता दिए, नाम बता दिए, वैज्ञानिक नाम, साइंटिफिक नेम जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो कल की क्लास में हमने अनुसंधान पढ़े, वहां से भी एक दो सवाल बनेंगे। इस क्लास में हमने साइंटिफिक नेम पढ़े, यहाँ से भी एक दो सवाल बनेंगे। अच्छे से रट लो दोस्तों, ये कोई नहीं पढ़ा रहा, पूरे राजस्थान में हम ही पढ़ा रहे हैं। और ऐसे ऐसे टॉपिक पढ़ाऊंगा जहां से एक भी सवाल नहीं छूटेगा, क्योंकि तैयारी पैंतालीस में से पैंतालीस की है, टेंशन मत करो आप, ठीक है ना। बाकी टॉपिक्स की थ्योरी की क्लास रेगुलर आती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, सेशन को लाइक कर लें, और GENUINE CLASSES एप्लीकेशन पर कंप्लीट कोर्स दोस्तों, ठीक है ना, GENUINE CLASSES एप्लीकेशन पर अगर आप पढ़ना चाहते हैं पशु परिचर का कंप्लीट कोर्स दोस्तों, पशु परिचर का कंप्लीट कोर्स मात्र सात सौ निन्यानवे रुपये में, है ना। पूरे राजस्थान का टॉप मोस्ट कोर्स है दोस्तों, बेस्ट फैकल्टी पढ़ा रही है, अफोर्डेबल कोर्स है बिल्कुल सात सौ निन्यानवे, दोनों सेक्शन है। और ठीक है, लाइव बैच है दोस्तों, लाइव है, लाइव बैच है, कंप्लीट है, बी सेक्शन भी कवर हो रहा है।
क्लासेस के साथ में आपको पीडीएफ भी मिलेंगी, नोट्स भी मिलेंगे दोस्तों, साथ में Test Series भी आपको मिलेगी, ध्यान रखना। और एक साल की वैलिडिटी है, एक साल की वैलिडिटी है। तो GENUINE CLASSES application से कंप्लीट यहाँ पर दोस्तों कोर्स परचेज करें पशु परिचर का। पशु परिचर बनना चाहते हैं तो अप्रैल में एग्जाम है, बहुत आसानी से नौकरी लग सकते हैं, बस मेहनत जारी रखो, ये दो तीन महीने अच्छे से मेहनत करो, कोर्स को परचेज करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।